हेलो प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है और उम्मीद करता हूं कि सब लोग बिल्कुल फ्रेश माइंड से अपने पेन और पेपर को साथ में लेकर बैठ गए होंगे हमारे इस खूबसूरत से सेशन के लिए। आपके अपने परिवार में आपका स्वागत है। आपके लिए डेली आपके लिए Catch the Math चलता है और आज भी आ चुका है। एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम कराने वाले हैं, नए पैटर्न के क्वेश्चन हम कराने वाले हैं। लगातार बेहतर से बेहतर काम, बेहतर से बेहतर चीजें आप लोगों के भले के लिए की जा रही हैं और उम्मीद करता हूं कि इससे भी बेटर हम काम करें। मोटिवेशन आप लोग हैं जी बिल्कुल, और किसी कोई है ही नहीं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं फोर्टीन नंबर सेशन। दोनों टेलीग्राम चैनल्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर आपको पीडीएफ मिल जाती है। शॉर्टकट हमारे पास नहीं है, मेहनत है, हार्ड वर्क है, स्मार्ट वर्क है, दोनों चीजें हमारे पास हैं, बट शॉर्टकट नहीं है। किसका? सफलता का। अच्छा पढ़ लोगे तो सारे एग्जाम निकलेंगे, छोटा थोड़ा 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 पढ़ोगे तो एक भी नहीं निकलेगा। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे पढ़ना चाह रहे हैं। आप टेक्नीशियन निकालना चाहते हैं, आप एएलपी निकालना चाहते हैं, आप एनटीपीसी के अलग अलग लेवल्स निकालना चाहते हैं, आप ग्रुप डी निकालना चाहते हैं, पढ़ना पड़ेगा। पढ़ोगे कैसे? आपको केवल एक ही बैच लेना है, रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच। पूरे दुनिया को खंगाल लीजिए, पूरे यूट्यूब को खंगाल लीजिए, एक दो तीन चार पांच छह एग्जाम के छह बैच आएंगे अलग अलग, और उनसे भी तुम्हारा सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। बट जहां पर एक बैच से अगर पूरा सिलेबस कंप्लीट हो सकता है वो ये बैच है। Quick tricks by Sahil sir application पर यह बैच आपको मिलेगा। बेधड़क होकर जुड़िए, ऑफर का फायदा उठाइए, शाम तक वैलिड है। साथ के साथ इसी तरह से अगर आप मैथ मैथ की बात करते हैं तो मैथ का बैच भी आप ले सकते हैं अलग से, तो सिक्स डबल नाइन का मिलेगा। तो quick tricks by Sahil sir application पर जुड़कर आप अपने बैचेस से जुड़िए, पढ़ाई शुरू करिए। ये हमारी रेगुलर क्लासेस चलती हैं नौ दस ग्यारह टॉपिक वाइज प्रिपरेशन, और तीन बजे छह बजे और दस बजे आपके लिए डेली प्रैक्टिस प्रोग्राम चलता है। कल ग्यारह बजे आप सभी लोगों को आना है। क्यों आना है वो तो आप आओगे तो आपको पता चलेगा। बूस्टर प्लान डिस्कस करने वाला हूं कल सुबह ग्यारह बजे, और फिर उसके बाद तीन बजे मैं ये सेशन लेकर आने वाला हूं। कैसा लग रहा है आपको जो मैं सेशंस प्लान कर रहा हूं आप लोगों के लिए, कैसे लग रहे हैं? आज मैंने सुबह रिवीजन सेशन प्लान किया, हाँ ठीक है, और कल हम तीन बजे करने वाले हैं ज्योमेट्री के जो थियोरेटिकल क्वेश्चंस होते हैं उनको रिवाइज करने वाले हैं। मेहनत पे मेहनत, मेहनत पे मेहनत काम की जा रही है, सिवाय सिवाय उस चीज के जिससे बच्चों का सिलेक्शन ना हो। हाँ, वो काम नहीं करना है जिससे सिलेक्शन हो, वही काम मिलेगा आपको यहां पर, ठीक है। चलिए ओके, हाँ आइएगा स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा, आपके सामने समय शुरू कर दिया मैंने। अब जामा पहनाना शुरू करिए, पूरे से पूरे में से पूरे नंबर लाइए।
करिए। ए माइनस बी बराबर ग्यारह दे रखा है और ए इंटू बी बराबर दे रखा है आपका कितना, चौबीस। तो क्या करोगे आप? तो मैं ये कहना चाहता हूं दोनों तरफ होल स्क्वायर करने पर ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी बराबर दोनों तरफ किया तो एक सौ इक्कीस, ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, क्या बात है, एक सौ इक्कीस प्लस अड़तालीस, वन सिक्सटी नाइन। मजा आ गया है, क्या बात है। ए ऑप्शन आपका पहला आंसर हो चुका होगा कंप्लीट। अगले प्रश्न की तरफ चलिए। नौ और तेरह में प्रत्येक से सबसे छोटी धनात्मक संख्या कौन सी घटाई जानी चाहिए ताकि तृतीय अनुपात अठारह हो जाए? है ना गजब, करो चलो। ये दोनों छोटी छोटी संख्याएं दे रखी हैं, अब इनमें से हम क्या घटाएं, इनमें से कुछ घटाना पड़ेगा जिससे कि आपका जो इन दोनों संख्याओं का तृतीय अनुपात है वो अठारह हो जाए। तृतीय अनुपात क्या होता है? दूसरी संख्या का स्क्वायर बटे पहली संख्या, और उसकी वैल्यू एटीन आनी चाहिए। अब आप जरा देखिए, x बराबर दो रख के देख लो, दो रखोगे तो ग्यारह गुणा ग्यारह बटे सात नहीं आएगा। चार रखो, नौ गुणा नौ बटे पाँच, ये भी नहीं आएगा। तीन रखो, दस गुणा दस बटे छः, ये भी नहीं आएगा। तो जब तीनों ही नहीं आ रहे तो चौथा जरूर आंसर होगा। सर ऑप्शन ही करना है क्या? हाँ, अदरवाइज आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो, क्वाड्रेटिक बन जाएगी। तो बस ठीक है, अपन को तो आंसर से मतलब है केवल, है कि नहीं भाई? अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा कि उस चाप के केंद्रीय कोण का माप बताइए जिसकी लंबाई, चाप की लंबाई ग्यारह और वृत्त की त्रिज्या चौदह हो। करो भाई।
उस चाप के केंद्रीय कोण का माप ज्ञात कीजिए सर। इस चाप के केंद्रीय कोण का माप क्या होगा, इसकी लंबाई। तो एक, एक फॉर्मूला होता है कि चाप की लंबाई बराबर त्रिज्या इंटू कोण, पता है आपको? एल बराबर आर इंटू थीटा। अब एल बराबर आपका कितना, कितना दे रखा है, चाप की लंबाई आपकी ग्यारह है और आपकी रेडियस चौदह है, तो थीटा की वैल्यू बताओ। तो थीटा क्या हो जाएगा, ग्यारह बटे चौदह, थीटा हो जाएगा ग्यारह बटे चौदह। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, थीटा बराबर आ गया ग्यारह बटे चौदह। आप लोगों को ये भी समझ में आना चाहिए कि ये जो दे रखा है ये रेडियन में है। अब इस रेडियन को आपको डिग्री में बदलने के लिए क्या करना होगा, ग्यारह बटे चौदह को डिग्री में बदलने के लिए एक सौ अस्सी बटे पाई का गुणा करना पड़ता है, और पाई की वैल्यू कितनी होती है, बाईस बटे सात। तो ग्यारह दूनी बाईस, सात दूनी चौदह और एक सौ अस्सी डिग्री बटे चार यानी कि फोर्टी फाइव, पैंतालीस डिग्री। तो आपका जो केंद्रीय कोण का जो माप होगा वह कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री आपका हो जाएगा। केंद्रीय कोण का माप कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव। उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन में आपको मजा आया हो, अच्छा लगा हो। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए। एक दुकानदार नौ सौ साठ में बेचता है और अंकित मूल्य ये है, तो छूट कितनी पेशकश की गई है? तो आप ऐसा कर सकते हो कि बारह सौ रुपये अगर आपका अंकित मूल्य है और नौ सौ साठ में आप बेचते हो तो जीरो से जीरो काटा, बारह से काटा मैंने इसको दस बार और बारह अट्ठे छियानवे, तो कितना डिस्काउंट नजर आ रहा है, दो का दस के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, तो यानी कि जो डिस्काउंट आ रहा है वो ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपके नजर आ रहा है। सी ऑप्शन ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपका हो जाएगा इसमें। अगला प्रश्न करके दिखाइए इस, हाँ मैंने कहा ना कि एक सरलीकरण का क्वेश्चन जरूर आएगा आपके पेपर में, तो इस तरह का क्वेश्चन आप बनाकर देखिए कि क्या आपका जवाब आता है, तो आप आंसर दे पाते हैं हमें। दीजिए ये ना, इसको होल स्क्वायर कर लो, है ना, ठीक। एक्स स्क्वायर प्लस का छः एक्स, टू ए बी होता है, प्लस का nine plus x square minus का टू एक्स प्लस का one, two x square plus का फोर एक्स प्लस का टेन, टू कॉमन ले लो, एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का फाइव, बी ऑप्शन। ठीक है, कर पा रहे हो, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपके सामने देता हूं, करके दिखाओ क्या आंसर आपका आता है कि अट्ठावन और अड़सठ के बीच की सभी अविभाज्य संख्याओं का योग बताना है। अविभाज्य भी बोलते हैं अभाज्य संख्या को भी। करो भाई, और लाइक शेयर दबा के करते जाना।
अट्ठावन और अड़सठ के बीच। तो बेटा देखो अट्ठावन से देखो 59 आपकी एक प्राइम नंबर है, 61 आपकी एक प्राइम नंबर है और 67 आपके प्राइम नंबर है। इनका योग पूछा गया है दस और सात सत्रह और छः और तीन अठारह, वन एट्टी सेवन आपका जो आ जाएगा वो समेशन आ जाएगा तीनों प्राइम नंबर्स का। केवल तीन ही प्राइम नंबर उपलब्ध हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा कि तीन संख्याओं का जो औसत है वो छः है। यदि पहली दो संख्याओं का औसत इतना और अंतिम दो संख्याओं का औसत इतना है तो तीसरी संख्या क्या होगी या तीनों संख्याएं क्या क्या होंगी। अब देखो कितना मस्त क्वेश्चन है। अब देखोगे तो तीन ऑप्शन तो ऐसे कैसे आ रहे हैं जहां आपको लग रहा है कि यार सारे सब सही हैं, गलत लग ही नहीं रहा किसी को, है कि नहीं, लेकिन फिर भी नहीं है आंसर आपका। तो क्यों नहीं है? क्योंकि आपको पूरा सॉल्व कराना पड़ेगा। देखो तीन संख्याओं का एवरेज छः, पहली दो संख्याओं का एवरेज फोर पॉइंट फाइव और लास्ट की दो संख्याओं का एवरेज सेवन। ये इससे कितना कम आ रहा है? वन पॉइंट फाइव। कितने यूनिट में? दो यूनिट में। और ये किससे ज़्यादा आ रहा है? एक। कितनी यूनिट में? दो यूनिट में। तो तीन में से दो हो गया तो एक आ रहा है प्लस का। तो जो आपकी तीसरी नंबर होगी ना एक्स्ट्रा वाली, वो थर्ड नंबर आ जाएगी आपकी कितनी? छः और एवरेज था और प्लस एक, तो तीसरी संख्या आपकी सात होने वाली है। अगर छः एवरेज था ना तो सॉरी यहाँ माइनस का एक आ रहा है ना बॉस, हाँ, तो तीसरी संख्या आपकी क्या होने वाली है? ये माइनस का एक आ जाएगा। तीसरी संख्या आपकी होने वाली पाँच, सॉरी जो रिपीट वाली हो रही है वो दूसरी संख्या बार बार दो बार आ रही है, तो सेकंड नंबर जो हो जाएगी वो पाँच हो जाएगी। तो सेकंड नंबर पाँच हो जाएगी, तो केवल यही आपका राइट आंसर होगा, सी ऑप्शन। ठीक है, हमने केवल यहाँ से जो बीच वाली नंबर होती है ना, जो बीच में कॉमन होती है, जो एक्स्ट्रा पड़ी हुई होती है, उसी को ही निकाल लिया, बस खेल खत्म हो गया। अगला प्रश्न देखिए कि पॉलिनोमियल दे रखा है और उसके नंबर ऑफ जीरोज आपको दे रखे हैं। अब इससे ए और बी की वैल्यू निकाल के बताओ। अब देखो इसके दो आपको मूल दे रखे हैं, मैं इसको एक शॉर्ट ट्रिक में भी बता सकता हूं कि एक्स स्क्वायर दोनों मूलों का योग तो आता ही आता है इंटू एक्स और मूलों का गुणनफल। तो जब यहां से आप कंपेयर करोगे ना तो ए की वैल्यू नाइन हो जाएगी और बी की वैल्यू ट्वेंटी हो जाएगी। तो आपको कुछ करना ही नहीं है, कहीं आप वैल्यू पुट कर करके चेक करें, नहीं, आप एक सिंपल एक इक्वेशन बनाइए। और इक्वेशन क्या होती है, X square minus sum of roots into x और प्रोडक्ट ऑफ रूट, यही इक्वेशन होती है। अब इक्वेशन बनाइए, आंसर दीजिए, खेल खत्म कर दीजिए इस क्वेश्चन का। अगला प्रश्न देखिए कि ये आपके सामने दो एक्सप्रेशन दिए हुए हैं, ये दो एक्सप्रेशंस दिए हुए हैं, इनका उच्चतम समावर्तक क्या है? उच्चतम समावर्तक मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है? देखिए जवाब दीजिए। अब जब ऐसे क्वेश्चनों का बनाते हैं तो यहाँ से देखिए कि आप सबसे पहले अगर आप एक्स स्क्वायर को कॉमन लेंगे तो एक्स स्क्वायर को कॉमन लेने पर यहाँ बनेगा सर टू एक्स प्लस का वन। सही बात है? हाँ, बात तो यही लग रही है, है कि नहीं? एक्स स्क्वायर को अगर आप कॉमन लेंगे तो बात तो यही लग रही है। हम्म, और बताओ। तो सर मैं बताऊं आपको सही तरीका इस तरह के क्वेश्चन को करने का, आप ऑप्शन से ले लो कि अगर ये कॉमन फैक्टर है, अगर मान लो ये कॉमन फैक्टर है, दोनों का कॉमन फैक्टर है, तो x माइनस वन अगर एक कॉमन फैक्टर है, यानी कि x माइनस वन से पूरी तरह डिविजिबल होंगे, तो x माइनस वन बराबर जीरो रखने पर, x बराबर वन रखने पर, x बराबर वन रखने पर ये भी जीरो हो जाना चाहिए और ये भी जीरो हो जाना चाहिए। अगर दोनों जीरो हो गए तब तो वही आंसर है, नहीं हुए तो फिर ये नहीं है। हाँ, तो x बराबर वन रखने पर टू प्लस का वन माइनस का वन और माइनस का टू, सर जीरो आ रहा है, बधाई हो, ये x का फैक्टर है। तीन माइनस का दो प्लस का वन और माइनस का दो, तो सर जी ये भी आपकी बधाई का पात्र है, ये भी जीरो आ रहा है। यानी कि अब दुनिया की कोई ताकत आप इसका आंसर सही देने से नहीं रोक सकती आपको। सर हम बाकी रखना चाहें तो आप वो भी रख के अपनी संतुष्टि को पा लीजिए कि सर अगर मैं x प्लस वन को जीरो रखता हूं और x बराबर माइनस वन रखता हूं, मैंने कहा रख के देखो, तो यहाँ आया कितना माइनस का टू, यहाँ आया आपका प्लस का वन, यहाँ आया प्लस का वन और यहाँ आया माइनस का टू। तो आपका देखो ये जीरो नहीं आ रहा है, ये माइनस का टू निकल कर आ रहा है, तो जीरो नहीं आ रहा तो इसका ये फैक्टर ही नहीं हो सकता, तो फैक्टर केवल x माइनस वन होगा। बढ़िया तरीका है ये, सबसे अच्छा तरीका है करने का, आप रख के देख लीजिए। सर टेक्नीशियन ग्रेड वन के लिए क्या करें? आशीम, मैंने टेक्नीशियन ग्रेड वन के लिए वीडियो बनाया हुआ है कि आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पूरी मैथ जो आपको मैं पढ़ा रहा हूं एडवांस मैथ आएगी सारी उसमें, और एक चैप्टर सेट थ्योरी वो मैं सबको फ्री पढ़ाऊंगा यूट्यूब पर, ठीक है। हाँ, तो ये मैंने आपको बोला हुआ है, और पूरा जो बैच में है अपना जो फाउंडेशन बैच है उसमें सब कुछ कवर हो जाएगा आपका। हाँ, अब आप टेंशन ले लो, हमें तो चाहते हैं कि टेंशन ना लो आप, बढ़िया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, करिए।
किसी कार्य का एक बटे अड़तालीस भाग पांच व्यक्ति द्वारा आधे दिन में पूरा किया जाता है, तो पांच व्यक्ति द्वारा आधे दिन में किसी कार्य का एक बटे अड़तालीस भाग पूरा किया जाता है, तो कार्य का एक बटे चालीस भाग छह व्यक्तियों द्वारा कितने दिन में पूरा किया जाएगा? बस ढंग से रखना है, ढंग से सॉल्यूशन बनाने हैं। पाँच बटे दो लिख दिया और इसको लिख दिया अड़तालीस बटे एक। भाई सही तरीके से सॉल्व करोगे तो आंसर भी आएगा। चालीस ऊपर आ गया, ये डी। पाँच से काटा मैंने इसको आठ बार और आठ से काटा मैंने अड़तालीस अड़तालीस बार, तो यहाँ भी आंसर कितना निकल कर आ गया, आधा दिन। तो कहानी वही है, आधा दिन यहाँ होगा, आधा दिन ही वहां हो रहा था। खेल खत्म हो गया। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग परचम लहरा रहे होंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, करके दिखाओ, अनुपात समानुपात का प्रश्न है। अब मैं ये कहता हूं ये कैसे होगा, देखो ये आ रहा है सर सात बटे दो टाइम्स ऑफ एक्स, अब ये आ गया सर सात बटे सौ वाई, सात से सात चला गया, एक्स बटे वाई बराबर आ गया सर एक बटे पचास। ठीक है, तो यहां हम ये कह सकते हैं कि पचास में से एक गया तो उनचास और पचास में एक जुड़ेगा तो इक्यावन, उनचास बटे इक्यावन आपका आंसर हो जाएगा। सी विकल्प का ऑप्शन आप कर लेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने रखता हूं, ये लीजिए, निम्न में से कौन सा अनुपात सबसे बड़ा है? तो एक तरीके से अनुपात सबसे बड़ा है, इसका मतलब आपको फ्रैक्शन सॉल्व करके देखने हैं। अब उसका भी मैं आपको तरीका बताऊंगा।
कौन सा अनुपात सबसे बड़ा है? हमने देखा सर ये सात बटे पंद्रह है, हमने देखा सर ये पंद्रह बटे तेईस है, हमने देखा सर ये सत्रह बटे पच्चीस है, हमने देखा सर ये इक्कीस बटे उनतीस है। आप एक चीज सब में कॉमन देख रहे हो कि सर इनका डिफरेंस आठ आ रहा है, सात और आठ पंद्रह है, पंद्रह और आठ तेईस, सत्रह और आठ पच्चीस, इक्कीस और आठ उनतीस। अगर डिफरेंस सेम है तो जो सबसे बड़ा न्यूमरेटर होगा वही सबसे बड़ी फ्रैक्शन भी होगी, वही सबसे बड़ा रेशो भी होगा। सिंपल आंसर है, ठीक है। और सबसे छोटा क्या हो जाएगा? सबसे छोटा ये हो जाएगा। आप दो मिनट में बता सकते हो अगर डिफरेंस सेम है तो। अंश और हर का, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का देखो अंतर समान है, तो बस जो बड़ा है अंश वो बड़ा, जो छोटा है अंश वो छोटा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, ये लीजिए, पार्टनरशिप करिए। सुनील और गोपाल एक व्यवसाय में साझेदार हैं। सुनील इतने रुपए इतने महीने के लिए, गोपाल इतने रुपए। सुनील दो रुपए नौ महीने के लिए, गोपाल तीन रुपए बारह महीने के लिए। सर ये तीन दो क्यों बोल रहे हो? क्योंकि भाई आपको पता है वो कॉमन जीरो से कॉमन जीरो कट जाती है, क्योंकि हम तो अनुपात निकाल रहे होते हैं। तो यहाँ हमने देखा सर जी एक अनुपात दो आ रहा है, तो तीन रेशो यानी कि साठ हजार रुपया, एक रेशो यानी कि बीस हजार रुपया, और बीस हजार इसका, चालीस हजार उसका, बीस हजार इसका और चालीस हजार उसका। सुनील का बीस हजार और उसका चालीस हजार। अगला प्रश्न करिए, देखते हैं कौन करके दिखाता है।
एक सीढ़ी एक सीधी व दीवार पर खड़ी थी, खड़ी है। सीढ़ी का जो शीर्ष है, सीढ़ी का जो शीर्ष है फर्श से कितनी दूरी पर है? फर्श से 9 मीटर की ऊंचाई पर यहाँ पर आ रहा है। जब सीढ़ी के निचले सिरे को 3 मीटर दूर किया जाता है, ये हमने सीढ़ी के निचले सिरे को 3 मीटर दूर कर दिया, तो जो सीढ़ी का शीर्ष है वो दीवार से निचले सिरे के बराबर पहुंच जाता है। सीढ़ी का सीढ़ी का शीर्ष दीवार के निचले सिरे के बराबर पहुंच जाता है। वाह यार, ये बहुत बड़ी जुगाड़ है। हम्म, ये तो बहुत ही बढ़िया हो गया काम। हम्म, हम्म। यानी कि अगर ये x है और कुछ सीढ़ी की लेंथ भी होगी कुछ, तो सीढ़ी की लेंथ क्या हो जाएगी? लेंथ ऑफ सीढ़ी बराबर एक्स स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर पहले, और जैसे ही सीढ़ी की लेंथ लेंथ सीढ़ी की वही रहेगी, आधार ये हो गया, अब x प्लस तीन का होल स्क्वायर, और ये तो धड़ाम नीचे गिर गया, हाइट तो खत्म ही हो गई। तो दोनों को बराबर कर दो महाराज, कर दो महाराज, भाई सीढ़ी की लंबाई को बराबर कर दो, तो एक्स स्क्वायर प्लस का इक्यासी बराबर एक्स स्क्वायर प्लस का छः एक्स प्लस का नौ। अब ये अपने आप में इतना खूबसूरत प्रश्न है कि इसको स्टार देना पड़ेगा अब मुझे, और क्या करूं तो बताओ, आप ही बताओ, क्यों मेरी मजबूरी नहीं समझते हो ना तुम। तो x बराबर आ गया सर बारह। पूछा क्या गया है कि सर सीढ़ी की लंबाई बता दो, तो सीढ़ी की लंबाई कितनी हो जाएगी? बारह और तीन पंद्रह, ठीक है। हाँ भाई एल बराबर एल स्क्वायर, मतलब आधार का सीढ़ी का स्क्वायर, थोड़ी इज्जत दे देते हैं इसको क्योंकि ये कर्ण है ना, हाइपोटेनस है ना, इसलिए। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा सर जी? पंद्रह आ जाएगा। क्वेश्चन कैसा लगत वानी बता दीजिए। अब आप कहोगे सर ट्रिपलेट लगा लो, भाई लगा लो ट्रिपलेट, मान लो कभी नहीं लगा तब क्या करोगे? तब जो ये कंसेप्ट जो बताया है यही काम आएगा कि सीढ़ी का जो ये ये टॉप पॉइंट है ना, ये धड़ाम हो जाता है नीचे, तो अब केवल सीढ़ी की जो लंबाई का स्क्वायर बचेगा, ये ये ऊंचाई तो खत्म ही कर दी पूरी, केवल और केवल कर्ण बचेगा, ठीक है। हाँ तो कभी लग जाता है ट्रिपलेट और कभी नहीं लगता, समझ रहे हो? तो वो एक रिलायबल पॉइंट नहीं है। पॉइंट ये है कि आप पाइथागोरस लगाएं दो बार।
नई सरकारी नीति से प्याज के मूल्य में इतने परसेंट की वृद्धि हो गई तो पैंतीस परसेंट कितना होता है? पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच से काटा बीस बार, तो आपकी जो प्राइस हो गई बीस से सत्ताईस हो गई सर। अब दोबारा से एक व्यक्ति को प्याज की खपत को कम करना चाहिए तो खपत सत्ताईस से बीस हो जाएगी, तो कितने की कमी? सात की कमी, सत्ताईस के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, सॉल्व करो तो सात सौ बटे सत्ताईस, सत्ताईस का पाड़ा बोलिए, सत्ताईस दूनी चौवन, चौवन बचे कितने भैया? सोलह, और क्या एक सौ साठ। अब सत्ताईस के टेबल में देखिए कितनी बार जा रहा है, एक सौ साठ के आसपास पहुंचना है बस। हाँ सर जी पाँच जाएंगे ना तो एक सौ पैंतीस और छः चले जाओ सर, तो ये हो जाएगा बारह और हाँ ठीक है, तो मतलब पच्चीस पॉइंट कुछ के आसपास आएगा, बिल्कुल नियरेस्ट ही आ रहा है, देख रहे हो ना आप भाई। एक सौ साठ हो और एक सौ बासठ हो तो अब लगभग पूछा जाए तो बात है I think पच्चीस परसेंट अब एग्जैक्ट तो नहीं दे सकते, twenty six percent I think हमें देना पड़ेगा, क्योंकि हम बिल्कुल अप्रोक्सीमेटली देना चाहेंगे और बिल्कुल अप्रोच कर रहा है वो ट्वेंटी सिक्स को, क्योंकि पच्चीस पॉइंट नब्बे के बानवे के करीब आएगा। ये आपका आंसर होगा। पच्चीस परसेंट मत दो क्योंकि ऑलरेडी वो पॉइंट्स के डेसिमल में बिल्कुल अप्रोच कर रहा है ट्वेंटी सिक्स को, ठीक है, इसलिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए कि साधारण ब्याज के नौ वर्षों में आठ परसेंट की दर से वही ब्याज होगा जो आठ सौ रुपए का तीन साल में इस परसेंट की दर से है। तो भैया बताओ कौन सा मूलधन होगा? अब देखिए भाई, मूलधन का नौ वर्षों में आठ परसेंट की दर से आठ सौ रुपये का तीन वर्षों में नौ बटे दो परसेंट की दर से जो है वो बराबर है। क्या हिसाब किताब किया जाए भाई? नौ से नौ गया, आठ से गया सौ बार और प्रिंसिपल आ गया डेढ़ सौ। अगला करो।
ये क्वेश्चन भी अच्छा है कि सेक थीटा और कॉसेक थीटा में जो संबंध होता है वो वही होता है। अगर ये मान लो मेरा ए है और ये मैं मान लो ये मेरा बी है और ए प्लस बी बराबर मेरा नब्बे डिग्री आ रहा है जो कि आ रहा है, तो ये दोनों बराबर होंगे। अब बराबर हैं तो ये जीरो हो जाएगा। त्रिभुज की ये तीन इकाइयां दे रखी है, तीन भुजाएं दे रखी हैं, तो तीसरी भुजा कहां से कहां तक हो सकती है। गजब का कंसेप्ट है। और कल ग्यारह बजे तो आप लोगों के लिए बूस्टर प्लान लॉन्च हो रहा है। बूस्टर प्लान क्या है आप लोगों के लिए, ठीक है, तो सभी लोगों को सुबह ग्यारह बजे तो आना ही आना है लाइव। तीन बजे कल मैं कराऊंगा ज्योमेट्री के थ्योरेटिकल क्वेश्चंस, कि किस तरह के थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज्योमेट्री में बनते हैं, ठीक है। तो कल तीन बजे भी सेशन जानदार होने वाला है। और जिनकी मैथ कमजोर है बेटा, आंख बंद करके फाउंडेशन ज्वाइन करिए, आंख बंद करके करिए और होश खोल के पढ़िए। आपका नहीं सफल हो जाओ आप तो फिर मेरे से कहना, लेकिन ईमानदारी के साथ में। दो भुजाओं के अंतर से तो ज्यादा और दो भुजाओं के योग से कम, और इक्वल नहीं होता है तो इक्वल नहीं होता है तो मतलब नहीं होता है। ओके, हाँ चलिए, इक्वल नहीं होता है इसका मतलब नहीं होता है, समझे बात। अगला प्रश्न देखिए, बड़ा प्यारा प्यारा प्रश्न है, सोच समझ के। ये रिपीट होगा। ये क्वेश्चन बड़ा ही गजब का होता है। ये आपको ऐसा क्वेश्चन देखने को मिलेगा जब ए क्यूब प्लस का बी क्यूब प्लस का सी क्यूब हो, तो मैं ये गारंटी से बोल सकता हूं ये थ्री ए बी सी के बराबर होगा। आप पूछिए मेरे से क्यों।
बताइए। इसी प्रकार वहां पे भी देखिए, ये मैंने लिख दिया पी क्यूब प्लस का क्यू क्यूब प्लस का आर क्यूब। भाई ये अलग सिस्टम है और वो अलग सिस्टम है बेचारा, और ये आपस में डिवाइड हो रहे हैं ये, तो ये भी मैं लिख देता हूँ थ्री पी क्यू आर के बराबर है। तो आपसे पूछता हूं कि क्यों है, मैंने तो लिख दिया कि ये इसके बराबर है और मेरा आंसर भी आ जाएगा कि थ्री ए बी सी बटे three P Q R. Sir ये A B C P Q R ये नोटेशन है, इतनी बड़ी बड़ी संख्या थोड़ी लिखूंगा मैं। चलिए, तो सर ए बी सी का मतलब ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो इसको भी आप लिख सकते हो ए माइनस का बी और ए प्लस का बी, हाँ लिख सकता हूं। इसी प्रकार बी माइनस का सी और बी प्लस का सी लिख सकता हूं। इसी प्रकार सी माइनस का ए और सी प्लस का ए बिल्कुल लिख सकता हूं। ठीक है, अब डिवाइड कर दूं A minus B, B minus C और सी माइनस ए को, तो प्लस प्लस वाला रह जाएगा। क्या रह जाएगा? प्लस प्लस वाला, तो प्लस प्लस वाला आंसर हो जाएगा ये रहा सी ऑप्शन। अब मैंने ये जो इतनी जल्दी आंसर दे दिया, ये आप लोगों को पेन भी नहीं चलाना है बेटा। क्यों नहीं चलाना, इसके पीछे कारण जान लीजिए कि ये A cube B cube C cube three A B C के बराबर होता है, क्योंकि क्योंकि आपका ए प्लस का बी प्लस का सी जीरो के बराबर है। चेक कर लो, A square minus B square, B square minus C square, C square minus A square. तो इस ए स्क्वायर से ये चला गया, इससे ये चला गया, इससे ये चला गया। ठीक है, समझ में आ गई। इसी प्रकार ए माइनस का बी, बी माइनस का सी, सी माइनस का ए, इससे ये चला गया, इससे ये चला गया, इससे ये चला गया। तो यहां पर भी देखो ए पी प्लस का क्यू प्लस का आर मैंने माना था, वो भी जीरो आ रहा है। तो डायरेक्ट आंसर दे सकते हो आप। ठीक है भाई, अब पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है ना। और हमारा गुन्नू सीख गया, तुम नहीं सीख पा रहे हो, बताओ। अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए, करके दिखाइए। तो यहां पर हम ये कह सकते हैं कि सर देखो पांच रेशो बराबर अगर नब्बे है तो एक रेशो बराबर आपका अट्ठारह है, और यही एक रेशो का डिफरेंस भी आ रहा है। नेक्स्ट।
बढ़िया क्वेश्चन है। अब ये आता है पेपर में सर, पी और बी है, वाह यार, ये सैंतीस पॉइंट पाँच मिनट यानी कि पिचहत्तर बटे दो में, ये साठ में। अब टोटल आप टंकी की कैपेसिटी मान लो तीन सौ, जो कि पिचहत्तर से भी चला जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा क्योंकि दो नीचे है, और ये हो जाएगा पाँच। ठीक है, तो ये इनकी क्या वो आ गई एफिशिएंसी। दो पाइप खुले हैं, टंकी पच्चीस मिनट में भर जाएगी यदि पाइप बी को बंद कर दिया जाए। ठीक है, तो पच्चीस मिनट में भर जाएगी यदि पाइप बी को इतने मिनट बाद बंद कर दिया जाए। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, बी को बंद कर रहे हो तो पाइप पी जो है वो ऑलवेज खुली है, यानी कि दो सौ यूनिट तो उस पाइप पी ने भर दिया, अब बचा हुआ सौ यूनिट कौन भर के गया होगा, बी, बीस मिनट के लिए। तो बीस मिनट के लिए ओपन किया गया होगा और बीस मिनट के बाद बंद कर दिया गया होगा बी पाइप को, तब जाके आंसर बनेगा अपना। ठीक है, ठीक है, चलिए ओके, क्लियर हो गया भाई। नेक्स्ट आइए, पांच सेंटीमीटर की ऊंचाई है और चार सेंटीमीटर की त्रिज्या वाला एक बेलनाकार बर्तन पूरी तरह रेत से भरा हुआ है। अब जब इस इस रेत को उड़ेला जाता है तो छह सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले एक समकोण, ठीक है, समकोण वृत्तीय शंकु के आकार ले लेता है। अब बेलनाकार बर्तन है तो बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, और ये क्या होता है सर, एक बटे तीन पाई, शंकु की रेडियस को मैंने छोटा माना और एच हमें निकालना है छोटा वाला। पाई से आपका पाई इज्जत से जा रहा है, आर स्क्वायर कितना हो जाएगा सर, चार गुणा चार, एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी पांच, और ये छह इंटू छह त्रिज्या का एक शंकु बना रहे हो उसकी ऊंचाई निकाल दो सर। सर एक बटे तीन भी है, ठीक है। तो यहां हमने देखा सर दो से काटा मैंने दो बार और दो से काटा मैंने इसको तीन बार, तो ऊंचाई निकलकर कितनी आ गई बीस बटे तीन। अब बीस बटे तीन कितना होता है, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन के आसपास, यानी कि इतनी हाइट तो आपकी शंकु की आएगी। समझ में आ गई बात? हाँ, क्योंकि वॉल्यूम कन्वर्जेशन है, आपने रेत को उसमें उड़ेला है बिना कोई वेस्टेज के, वेस्टेज इसमें काउंट हम नहीं करेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, जामा पहना दीजिए, करके दिखा दीजिए, कम ऑन।
अब ये बहुत अमेजिंग क्वेश्चन है, ये हाल हाल नहीं होता है किसी से। देखिए बोला क्या गया सर, P की पावर x है, R की पावर y है और ये आपका m है। इसी तरीके से R की पावर W है, P की पावर Z है और ये किसके बराबर है, N के बराबर है। अब निम्नलिखित में से कौन सा सही है, ध्यान इस बात का दें। सबसे पहले मैंने इस इक्वेशन को उठा लिया कि P की पावर x बराबर R की पावर y। ध्यान देना, बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट बताता हूं। अब मैंने क्या किया, इन दोनों की पावर मैंने W कर दी, क्योंकि मुझे W से रिलेशन तो निकालना ही है। चलिए ओके भाई, समझ में आ रही है बात। चलो तो यहां तक कोई दिक्कत है आप लोगों को? सर कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर मैं ये कह सकता हूं कि P की पावर एक्स डब्ल्यू बराबर R की पावर वाई डब्ल्यू, ये हो गया, क्योंकि पावर के ऊपर पावर होती है, ए की पावर m की पावर अगर n हो जाए ब्रैकेट में तो वो पावर आपस में गुणा हो जाती है, ये सब दुनिया जानती है इस बात को। तो मैंने यहां तक कर दिया, आपको कोई प्रॉब्लम है क्या? बोले सर बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं ये चाहता हूं आप लोगों से कि अगर P की पावर एक्स डब्ल्यू है तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं R की पावर W की पावर Y? बोलो, बात तो वही है। अब यहां पर Y था तो मैंने यहां W जब पावर ले ली तो आर डब्ल्यू बना दिया, और आर डब्ल्यू की वैल्यू मेरे पास क्या है, P की पावर Z है। और हमें जानते हैं कि घातांक का नियम होता है कि भैया ये हमने लिखा, ये P की पावर Z हमने लिखा और ये हो गया Y। अब यहां पर आपने बेस बराबर क्यों किया? क्योंकि भैया हम यही जानते हैं कि घातांक के नियम में जब बेस बराबर होता है तभी आपकी घातें बराबर होती हैं। तो बेस बराबर कर दिया, घातें बराबर हो गई, तो एक्स डब्ल्यू बराबर कितना हो गया, जेड वाई हो गया। ये क्वेश्चन आपको सीखना होगा क्योंकि इस क्वेश्चन में वाकई में बात है और बहुत कम बच्चे इसे कर पाते हैं। और डब्ल्यू ही क्यों बनाया? क्योंकि भाई वो वो विजन देखना पड़ेगा कि आर की पावर डब्ल्यू का रिलेशन बनाने के लिए दोनों तरफ डब्ल्यू बनाना पड़ेगा। ठीक है भाइयों, मजा आ गया हो तो लाइक कर दीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, क्या है, क्या हो गया, क्यों रो रहा है तू, क्या हो गया?
हाँ? क्या हुआ? चलिए दोस्तों, यहां पर हम ये देखते हैं कि सर आठ वर्षों में चालीस परसेंट की वृद्धि होने का मतलब जो आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो फाइव परसेंट है, ठीक है। अब उसी दर से दो वर्षों में तीस हजार रुपए का चक्रवृद्धि ब्याज बता दो, कोई बात नहीं है, बता देता हूं। तो मैं ये कहता हूं कि तीस हजार रुपए का पांच परसेंट की दर से दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगा, यानी कि दस पॉइंट पच्चीस परसेंट करना है इसका बस। तो ये कितना हो गया, three zero seven five rupees, बस खेल खत्म। मजा आ गया कि नहीं आ गया बताओ, मजा आया कि नहीं आया? बस खेल हो गया। अगला प्रश्न करिए। डीआई आपके सामने है, बिजनेस एनालिटिक्स में ये जॉब ज्वाइन हुए हैं, ये छोड़ गए हैं, अकाउंटेंट में इतने आए हैं, इतने चले गए हैं, सेल्स रिप्रेजेंटेटिव में इतने आए हैं, इतने चले गए हैं, अलग अलग सालों में। अब आपके सामने क्वेश्चन है और आपके जवाब के लिए आपके पास ऑप्शंस हैं, तो दीजिए भैया जवाब। अब दिए गए वर्षों के दौरान संगठन में शामिल होने वाले व्यापार विश्लेषकों की कुल संख्या, आ, शामिल होने वाले अलग अलग सालों में एनालिटिक्स, बिजनेस एनालिटिक्स, तो आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और नौ बीस, दस और छह सोलह, सोलह और सात तेईस और दस तैंतीस, तो तीन सौ तीस ऐसे जो लोग हैं जो कि ज्वाइन हुए हैं एज ए बिजनेस एनालिटिक्स और संगठन में शामिल होने वाले बिक्री प्रतिनिधियों की कुल संख्या के बीच में, सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है, शामिल होने वाले, तो छह और चार दस, आठ और दो दस बीस, पांच और चार नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और छह सत्रह और दो उन्नीस, एक सौ नब्बे। तो इनका जो डिफरेंस आ रहा है वो आपको बताना है। I think one forty will be your right answer, क्योंकि आपका देखो यूनिट डिजिट भी जीरो बनता है, तो यही आंसर पॉसिबल है, ठीक है। चलिए, तो ये आपका आज का पेपर था। कैसा लगा आपको आज का Catch the Math, जल्दी से मुझे बता दीजिए आप लोग, सभी विद्यार्थी जल्दी से बता दें। कल सुबह ग्यारह बजे आप लोगों को प्लान में तो आना ही आना है। आज रात को मैं आरपीएफ का सेशन भी लेने वाला हूं आठ बजे, वो भी आप देखिए। कल सुबह ग्यारह बजे आओगे, फिर उसके बाद तीन बजे ज्योमेट्री के थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हम करने वाले हैं। आप सभी लोगों से यही कहूंगा कि रेगुलर पढ़ो, रेगुलर तीन बजे आओ, छह बजे आओ, दस बजे आओ, ये डेली प्रैक्टिस चलती है।
आपकी नौ दस ग्यारह सुबह टॉपिक वाइज क्लासेस चलती हैं। साथ के साथ में आप सभी विद्यार्थी जो हमारे साथ पढ़ रहे हैं, हमारी एप्लीकेशन से जुड़कर बैचेस में जरूर जुड़ो। सर जरूर क्यों जुड़े? क्योंकि इसमें खास बात है बेटा, अगर आप टाइम से पढ़कर आपने सिलेक्शन लेना है ना, तो भाई ढंग से पढ़ो, ऐसा पढ़ो, मैं मन से पढ़ा रहा हूं आपको इस बैच में, ऐसा पढ़ा रहा हूं, ऐसा पढ़ा रहा हूं कि आप लोग उस तरह का कंटेंट जानेंगे जो कि कुछ पैटर्न भी चेंज होता है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको। अब टेक्नीशियन ग्रेड वन हो या तुम कोई एग्जाम दे रहे हो सीजीएल का, या आप एग्जाम दे रहे हो किसी और एग्जाम, या आप दे रहे हो टेक्नीशियन, या आप दे रहे हो ALP, या आप टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड, या आप दे रहे हो एनटीपीसी, सबकी तैयारी, और ऐसी तैयारी जो सब पर भारी, तो भारी वाली तैयारी कर रहे हैं। अभी मेंसुरेशन शुरू हो जाएगा अगले वीक से, अभी एलसीएम एचसीएफ चल रहा है मेरा, पढ़ाई करो गजब वाली, ऑफर चल रहा है, ऑफर का फायदा उठाओ। अगर आप रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच जुड़ रहे हो तो सारे टीचर्स की क्लास मिलेगी, सारे फाउंडेशन बैचेस जो हमारे प्लेटफॉर्म पर चल रहे हैं वो सब इसमें आपको मिलने वाले हैं। तो ये भी ऑफर में चल रहा है, तो आप जुड़ जाओ भाई आज रात तक, ठीक है। सारे एग्जाम की तैयारी एक बार में हो जाएगी। पेड कोर्स में जाओ, आरआरबी बैच ज्वाइन करना है आरआरबी ज्वाइन करो, रेलवे मैथ करना है रेलवे मैथ, रीजनिंग करना है रीजनिंग, साइंस करना है साइंस, बढ़िया पढ़ाई करनी है तो ज्वाइन करिए। ज्वाइन पे क्लिक करोगे तो सबमिट करना, लिंक आएगा आपके पास, लिंक पे क्लिक करके कूपन जरूर लगा देना, जो ये कूपन लगा हुआ है, ठीक है, डिस्काउंट मिल जाएगा। ये हमारी एप्लीकेशन है, गूगल प्ले स्टोर से इस तरह के लोगों से डाउनलोड कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ है तो करिए। आपको सेशन कैसा लगा, अगर कोई संशय है तो कमेंट भी करिए और वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर भी करिए और फिर चैनल को सब्सक्राइब भी करके बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे कि हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में।